एनर्जी ही सब कुछ है। भले ही आप इसके बारे में जानते हो या नहीं, हम हमेशा एक सर्टेन फ्रिक्वेंसी पर वाइब्रेशन करते हैं और हर समय एक दूसरे के साथ रेजोनेट होते रहते हैं। मैं हमेशा इस बात पर ध्यान देता हूं कि मैं कैसा महसूस करता हूं, क्योंकि हमारी फीलिंग्स हमारी फ्रिक्वेंसी की कॉन्शियस अवेयरनेस है। मुझे पता है कि अगर मेरा वाइब्रेशन लो है तो मैं केवल उन चीजों को अपने जीवन में अट्रैक्ट करने जा रहा हूं जो मैं नहीं चाहता, और साथ ही ऐसी सिचुएशंस भी करने लगूंगा जो मेरे लिए एडवर्स होंगी। इसीलिए मैं अपने दिन की शुरुआत जितना हो सके हाई वाइब के साथ करने की पूरी कोशिश करता हूं। हम अक्सर लोगों को पॉजिटिव वाइब्स के बारे में बात करते हुए सुनते हैं। सो अंडरस्टैंड इस सिंपलेस्ट वे। जब आप मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर की बारीकियों में उतरते हैं तो जो कुछ भी आप देखते हैं, इंक्लूडिंग मी एंड you, वो एनर्जी इन मोशन से बना होता है। इस ग्रह पर कुछ भी ठोस यानी कि सॉलिड नहीं है। यहां तक कि आप जिस कुर्सी पर बैठे हो या जिस मोबाइल पर आप इस वीडियो को देख रहे हो वो भी नहीं। ये एनर्जी हमेशा मोशन में रहती है। हम जो करने में सक्षम हैं वो इसके वाइब्रेशन को बदलकर उस मोशन को बस मैनिपुलेट कर सकते हैं। उदाहरण के लिए, हम पानी को बर्फ या भाप में बदल सकते हैं। ये वही एनर्जी है, वही पानी जो हमेशा था। हमने फाइनल आउटकम में चेंजेस करने के लिए बस इसके वाइब्रेशन को बदल दिया। हमारे शरीर के साथ भी ऐसा ही है। एक बार जब हम अपने वाइब्रेशन या अपनी फ्रिक्वेंसी को बदल देते हैं तो हम अलाइनिंग फ्रिक्वेंसीज को चुनना शुरू कर देते हैं, ठीक वैसे ही जैसे आप अपने पसंदीदा रेडियो स्टेशन में ट्यूनिंग करते समय करते हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि पॉजिटिविटी पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करती है। क्या आपने कभी इस बात पर गौर किया है कि जब आप रिलेशनशिप में होते हैं या वास्तव में खुश होते हैं तो ऐसा लगता है कि हम में एक चमक है, ग्लो है। ये ऑलमोस्ट वैसा ही है जैसा कि आप अपने हाई वाइब्रेशन एनर्जी के कारण फिजिकली अपना रूप बदल रहे हैं। जब आप रियलिटी में एक खुश और पॉजिटिव पर्सन से मिलते हैं तो वो पॉजिटिविटी उनसे रेडिएट होती है, है ना? अपने वाइब्रेशन रेज करने की बहुत बेनिफिट्स हैं। पहला, आप स्मार्टली काम करेंगे और इजीली अबंडेंट फील करेंगे। वाइब्रेशनल एनर्जी जितनी अधिक होती है उतनी ही क्रिएटिविटी इंक्रीज होती है। नंबर टू, ऑटोमेटिकली सिंक्रोनिसिटीज को समझने लगेंगे। आपकी मैनिफेस्टेशन पावर इंक्रीज होती जाएगी। एंड ये सब आसान होता है जब हम लेस इंटरफियरेंस और मोर एफर्ट्स के साथ एक हाईली क्रिएटिव एनर्जी फील्ड में रह रहे हों। एंड अल्टीमेटली आपका घर आपके हाई वाइब्रेशन लाइफ का एक बड़ा हिस्सा होगा। आपका ऑफिस स्पेस आपके हाई वाइब्रेशन लाइफ का एक बड़ा हिस्सा होगा। आपके द्वारा बिताया गया हर एक समय आपके लाइफ के हाई वाइब्रेशन को रिप्रेजेंट करेगा। सो, आप अपनी वाइब्रेशन किस तरह से बढ़ा सकते हैं ताकि आप अपनी मैनिफेस्टेशन जर्नी को स्मूथली चलाते रहें। Number two, check your thoughts.
सबसे पहले तो खुद से वादा करें कि किसी भी तरह के नेगेटिव, जजमेंटल और क्रिटिकल थॉट्स अगर आपके दिमाग में आएंगे तो उसे आप सरफेस पर लेकर जरूर जाएंगे। ये सबसे टफेस्ट टास्क में से एक हो सकता है, खासकर यदि आप एक पैसिमिस्टिक व्यक्ति हैं। लेकिन जब आप इसे करना शुरू करते हैं तो आप अपनी एनर्जी में इस तरह के बदलाव को ईजिली देखेंगे। जब हम बार बार उन चीज़ों पर विचार करते हैं जो हम नहीं चाहते हैं, तो हम इसेंशियली उन्हीं चीज़ों को अपने लाइफ के एक्सपीरियंसेस में अट्रैक्ट कर रहे होते हैं। इसके अपोजिट, जब आप अपनी डिजायर पर अपना ध्यान केंद्रित करने पर जोर देते हैं तो आप अनिवार्य रूप से उन डिजायर्स को अपने जीवन में आकर्षित करते हैं। इसीलिए law of attraction आपके थॉट्स को उन चीजों पर शिफ्ट करने के बारे में है जो आप चाहते हैं, पसंद करते हैं और प्रेज करते हैं। Number two, understand shamanic tapping. Shamanic tapping आपके एनर्जेटिक पाथ को क्लियर करने का एक हाईली इफेक्टिव तरीका है। शमैनिक टैपिंग ये दर्शाता है कि कैसे अपने शरीर में पॉजिटिव एनर्जी को कुछ एरियाज जैसे कि chest, forehead, different pulse point पर टैप किया जाए। शमैनिक टैपिंग से अगर आप चाहें तो फाइनेंशियल abundance भी manifest कर सकते हैं। बट मेरा सजेशन तो यही होगा कि आप दूसरी चीजें जैसे कि health, perfect life partner manifest करें। Number three, high vibe sound सुने। अपने वाइब्रेशन को बढ़ाने का एक आसान तरीका हाई वाइब म्यूजिक और साउंड्स को सुनना है, जैसे सोलफेगियो साउंड्स, बाइन्यूरल बीट्स। अगर आप चाहें तो अपने लिए कुछ साउंड बॉल्स भी खरीद सकते हैं जो आपके घर पर ही इन साउंड्स को बनाने में मदद करेगा। हमारे अंदर हर समय इतनी एनर्जी प्रवाहित होती रहती है और साउंड हीलिंग आपके वाइब्रेशन को तेजी से बढ़ाने का एक हाईली पावरफुल तरीका हो सकता है। ऐसा जरूरी नहीं है कि आप एक पर्टिकुलर टाइमिंग पर ही किसी हाई वाइब साउंड को सुनने की कोशिश करें। अपने हिसाब से अपना टाइम सेट करिए, जैसे आप सोने से पहले कुछ समय के लिए इसे सुन सकते हैं या फिर मॉर्निंग रूटीन स्टार्ट करने से पहले। यदि आप लो फील कर रहे हैं तो अपने वाइब्रेशन को बढ़ाने का एक शानदार तरीका है कि आप बाइनरल साउंड स्टार्ट करें और अपने स्पेस को डीक्लटर करें। हमारी आंतरिक दुनिया हमेशा हमारी बाहरी दुनिया में manifest होती है, इसलिए यदि आपका लिविंग स्पेस और एनवायरनमेंट कैओटिक है तो इसे जल्दी से जल्दी सही करिए। बिलीव मी, आपकी एनर्जी चैनलाइज होगी और आपको बहुत शांति मिलेगी। Number four, practice cord cutting. जैसे जैसे आप अपने vibrational state को बढ़ाने के लिए काम करेंगे, आप पाएंगे कि आपके पास दूसरों के लिए एनर्जेटिक कनेक्शंस हैं जो आपकी एनर्जी ड्रेन कर रहे हैं या आपको लो फील करवा रहे हैं। खासकर यदि आप एक एम्पैथिएटिक पर्सन हैं, मींस कोई ऐसा व्यक्ति जो दूसरों की एनर्जी के प्रति बहुत सेंसिटिव फील करता है। जैसे कभी कभी हम जब किसी रिलेशनशिप में होते हैं या किसी जॉब में होते हैं और अचानक से वो चीजें हमारे पास से चली जाती हैं, तो हमें ऐसा लगता है कि शायद हमारी ही कोई कमी रही होगी जिसकी वजह से ये चीजें ज्यादा दिनों तक नहीं चली। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आप इन चीजों के साथ एनर्जेटिक कनेक्शंस बना चुके होते हैं। But let me tell you a valuable lesson कि जो सैड फीलिंग्स आप महसूस कर रहे हैं वो आपकी है ही नहीं। और यहां पर काम आती है कॉर्ड कटिंग। कुछ रिसर्चेस के माध्यम से मैंने कॉर्ड कटिंग की खोज की है, जो किसी ऐसे व्यक्ति या फिर किसी चीज के साथ एनर्जेटिक कनेक्शंस कट करने की प्रक्रिया है जो आपकी एनर्जी ड्रेन करते हैं या फिर फ्यूचर में कर सकते हैं। Number five, practice forgiveness and send love. आपके vibrational state को बढ़ाने के लिए मेरी अगली टिप है कि आप अपने और दूसरे दोनों के लिए फॉरगिवनेस प्रैक्टिस करें और उन लोगों और कंडीशंस को प्यार भेजें जिनके प्रति आप नेगेटिविटी महसूस करते हैं। कुछ लोग हर चीज में नेगेटिविटी लाना पसंद करते हैं, लेकिन आपको उनमें से एक होने की जरूरत नहीं है। बस इतना समझिए कि जब कोई नेगेटिविटी क्रिएट कर रहा हो तो उससे आपका कोई लेना देना नहीं है। और अगर कोई गॉसिप कर रहा है या आपको जज कर रहा है तो ये उनकी खुद की जेलेसी या फिर लिमिटेड थिंकिंग है। आपको रिएक्ट करने की कोई जरूरत नहीं है। हम एक ऐसी दुनिया में रह रहे हैं जहां सभी को जेलेसी, कंपैरिजन और इंस्टाग्राम पर लोगों को अपना सर्वश्रेष्ठ जीवन जीते हुए देखना पड़ता है। लेकिन बस ये जान लें कि किसी और पर नकारात्मकता थोपने से आप लाइफ में आगे नहीं बढ़ पाएंगे। इसके बजाय खुद को फॉरगिव करें और प्यार भेजने की कोशिश करें। अपनी एनर्जेटिक फ्रिक्वेंसीज को बढ़ाने के लिए अपने एफर्ट्स को दिशा देना सबसे बेस्ट रिवॉर्ड है जो आप दुनिया को दे सकते हैं। जब आप खुद को ऊपर उठाते हैं तो आप दूसरों को अपने साथ लाते हैं। यही एकमात्र तरीका है जिससे आप ना सिर्फ अपनी मैनिफेस्टेशन जर्नी बल्कि अपनी कॉन्शियस को और मजबूत बना सकते हैं। नीचे comment में बताइए कि वीडियो कैसा लगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो फटाफट ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा, जिससे आपको ऐसे ही वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें सबसे पहले।